हम में से बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो कि करेले का नाम सुनकर ही भाग जाते हैं और बच्चे भी मुंह बनाने लगते हैं, क्योंकि करेला कड़वा होता है, इसीलिए करेला किसी को पसंद नहीं है। लेकिन मैं आपके लिए आज लेकर आई हूँ टेस्टी करेले की रेसिपी जो बिल्कुल भी कड़वी नहीं बनती और आपको ये रोज़ भी दे दिए जाए तो भी आप इसे मना नहीं करेंगे। तो चलिए बनाते हैं मसालेदार करेले की सब्ज़ी। कई लोग पहले इसे उबाल लेते हैं फिर इसकी सब्ज़ी बनाते हैं, लेकिन मैं ऐसा नहीं करूँगी। 10 से 15 मिनट में मैं आपको ये सब्ज़ी बनाकर दिखाऊंगी और बहुत ही टेस्टी और इजी बनती है। तो नमस्ते दोस्तों, मैं हूँ सीमा और स्वागत है आपका आपकी अपनी DAAWAT में। करेला हमारी सेहत के लिए बहुत ही हेल्दी माना जाता है, तो हफ्ते में एक से दो बार इसे ज़रूर बनाइए। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पे दो करेलों को पतली स्लाइसेस में कट कर लिया है और इसके बीज भी मैंने निकाल लिए हैं। तो इसके बीज आप इस तरह से निकाल सकते हो। पहले स्लाइसेस कट कर लीजिए, बाद में इसके बीज निकालिए। और इसे मैंने एक बार अच्छे से धो भी लिया है। बीज निकालना ज़रूरी है। तो यहाँ पे मैंने दो बड़े प्याज कट कर लिए हैं, दो बड़े चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट है और एक छोटा टमाटर भी मैंने यहाँ पे कट कर लिया है। तो मैंने यहाँ पे ली है एक कढ़ाई, इसमें मैं डाल दूँगी चार बड़े चम्मच तेल और तेल हमें गरम करना है। तो तेल अच्छे से गर्म हो चुका है, तो मैं इसमें डाल दूँगी आधा छोटी चम्मच राई, आधा छोटी चम्मच जीरा और इसके बाद मैं इसमें डाल दूँगी कटे हुए प्याज। और थोड़ा सा फ्राई होने के बाद हम इसमें डाल देंगे अदरक लहसुन का पेस्ट भी। तो आपको प्याज को सिर्फ दो मिनट फ्राई करना है, ये पूरी तरह से फ्राई भी नहीं हुआ है तभी हमें इसमें डाल देना है कटा हुआ करेला, क्योंकि जैसे जैसे प्याज हमारा फ्राई हो जाएगा उसी के साथ हमारा करेला भी इसके साथ फ्राई हो जाएगा। इसमें मैं डाल दूंगी स्वादानुसार नमक और एक बार इसे अच्छे से मिक्स करना है। पाँच से सात मिनट के बाद आप लोग देख सकते हो हमारा प्याज और करेला एक साथ अच्छे से फ्राई भी हो चुका है। तो मैंने यहाँ पे डाल दिया है कटा हुआ टमाटर और आधा छोटी चम्मच हल्दी। मैं इसके बाद यहाँ पर डाल दूँगी सूखा नारियल और प्याज का मसाला। मैंने सूखे नारियल को और प्याज को अच्छी तरह से तेल में फ्राई किया था और उसके बाद ग्राइंडर में इसकी पेस्ट बनाई है। इससे करेले की सब्ज़ी को बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। मैंने एक से डेढ़ चम्मच यहाँ पे लाल मिर्च पाउडर डाल दिया है। एक बार अच्छे से इसे मिक्स करना है आपको।
और अब हम यहाँ पे डाल देंगे क्रश किया हुआ मूंगफली का पाउडर। इसे ज़्यादा बारीक आपको नहीं क्रश करना है, थोड़ा सा दरदरा ही आपको इसे रखना है। तो मैंने यहाँ पे डाल दिया है कटा हुआ हरा धनिया और इसके बाद हमें इसे पाँच मिनट और पकाना है क्योंकि करेला अच्छे से सॉफ्ट हो जाए। तो लीजिए हमारी टेस्टी और हेल्दी करेले की सब्ज़ी बनकर बिल्कुल तैयार है। तो इसे निकाल लेते हैं एक प्लेट में। आप ज़रूर इस रेसिपी को ट्राई कीजिए क्योंकि ये बिल्कुल भी कडवी नहीं बनती और उतनी ही टेस्टी बनती है। तो घर के बड़े और बच्चे भी इसे बहुत पसंद करेंगे और आपकी तारीफ़ करते नहीं थकेंगे। आई होप आपको ये रेसिपी अच्छी लगी होगी। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज़ इसे लाइक, कमेंट और शेयर कीजिए। और अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से कर लीजिए। और मेरे बाकी के वीडियोस देखने के लिए ऊपर आई बटन पे क्लिक कीजिए, वहाँ पे आपको मेरे सारे वीडियोस के लिंक्स मिल जाएंगे। Thanks for watching.